Laptop for online classes के लिए तो भी अगर आप online classes लगाते हो अगर आप school में पढ़ते हो, college में पढ़ते हो, university में पढ़ते हो आपको laptop चाहिए, अगर आपका ब्रेड कम है 40,000 के ब्रेड में आप एक laptop जो वो तगड़ा laptop लेना जाते हो ये वीडियो में specially आपके लिए कर रहा हूँ तो start करते हैं, बात करने से इदा number 5 number 5 की बात करते हैं, लेकिन number 5 की बात करने से पहले में आपको कहा दाना चाहता हूँ भी अगर आपने video editing करने हैं, जा अगर आपने gaming करने हैं आप कर सकते हो, आपको कोई भी problem नहीं आने वाली, लेकिन आप normal setting पर gaming कर सकते होगे, उसके साथ अगर आपने 1080p पर video editing करने हैं, आप normally smoothly कर सकते होगे, आपको कोई भी problem नहीं आने वाली, end में आपको दो या एक laptop ऐसा भी बताऊंगा, जिस पर अगर आपने 4K ट्राइ करना आप वो भी कर सकते हो, तो start करते हैं, number 5 की बात करते हैं, number 5 पर यार मैंने रखा HP 14 को, अगर इस laptop की बात करूँ, सबसे पहले इसके price range की बात करते हैं, आपको 41,000 के budget में, HP 14 में, इस specification के साथ देखने को मिल जागा, आपको i3 देखने को मिलेगा, 10th generation के साथ, या 11th generation के होगे, तो वो आपको 43,000 के budget में मिलेगा, अगर आप extra pay कर सकते हो, तो आप 11th generation के और चले जाना, ठीक है, आगे बात करते हैं, इसमें आपको SSD देखने को मिलेगी, अगर मैं SSD की बात करूँ, इसमें जार जो data है, वो जल्दी transfer हो जाता है, इस comparison कियाज़ है, HDD के साथ, ठी कि आपको integrated graphic card देखने को मिलता है, और कोई भी reason नहीं है, इसको number 5 पर रखनेगा, तो भी अगर आपको HP का ही laptop चाहिए, अगर आपने video acting करनी है, जा अगर आपने normal setting पे gaming करनी है, आप इस laptop पे कर सकते हो, बस मैं आपको यही चीज़ कहना चाहता हूँ, कि आपने 16GB RAM के और minimum जाना ही जाना है, अगर आपने video acting करनी है, जा अगर आपने gaming करनी है, आपको integrated graphic card देखने को मिलता है, तो आपकी जो gaming है, वो experience अच्छा नहीं होगा, अगर आप 8GB के पास जाओगे, अगर आप 16GB RAM के और जल जाते हो, तो आपका experience जो है, वो बहुत जाला सही हो जाते हो जा अगर इस laptop की बात करूँ, सबसे पहले, यह laptop भी आपको 41,000 के बटर में देखने को मिल जाता है, laptop का design, build quality बहुत आरा सही है, प्लस भी अगर आपको as a student भी चाहिए, as a office work के लिए भी चाहिए, अगर आपने video acting भी करनी है, अगर आपने gaming भी करनी है, आप सभी के लिए best deal हो जा सकते हो, लेकिन उसका price आपको देखने को मिलेगा, 46,000 के बटर में, and इसमें आपको i5 10th generation के साथ मिल जाता है, 8GB RAM मिल जाते है, प्लस आपको SSD देखने को मिल जाते हैं, तो प्लस पॉइंट तो उस laptop के देखने को मिल जाते हैं, लेकिन अभी मैं आपको इसका minus point भी बत भी RAM तो मिल जाते हैं, लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता है, वैसे इसकी display quality बहुत ज़्यादा सही है, build quality, उसके साथ भी इसका trackpad, touchpad भी बहुत ज़्यादा सही है, long battery lap मिल जाते हैं, सबसे पहली बात आती है, कि आपको 10 hours का battery backup मिल जाता है, मैं जितने भी आपको laptop बतार laptop की बात करूं, सबसे पहले इसका budget बहुत ज़्यादा सही है, आपको मिल रहा है, so that's why मैंने इसको number 3 पर रखा, because अगर आपका budget 40,000 से भी कम है, अगर आप extra पे नहीं कर सकते, आपके लिए best deal हो सकता है, Lenovo IdeaPad Slim 3i Plus, अगर मैं इसके budget range की बात करूं को 37,000 के budget में मिल जाता है प्लस, आपको इसके साथ Lenovo laptop bag भी देखने को मिल जाता है, मतलब अगर मैं उस laptop bag की price की बात करूं, वो आपको 2000 के budget में देखने को मिल जाता है, तो यह laptop का प्राइज हो जाता है, 35,000 के budget में, अगर आप 5% या 10% आफ ले ले लेते हो, HDFC कार पे या SBI कार पे, इस laptop में आपक अपका प्राइस हो जाएगा, 30,000 के budget में, 300,000 के budget में आपको बहुत the Physics देखनी को मिलेंगे, को आई 3 देखनी को मिलेगा, 10th generation साथ भी मिल जागे, 11th generation साथ भी देखनी को मिल जाएगा, भी, अगर आप 11 generation के और जा सकते हो, आप अगर आपको 10th generation बहुत है, तो आपको वो laptop भी बहुत तगड़ा मिल जाता कोई प्राउब्लम नहीं आती है यह 10th जुरेशन हो गया इतना इनका जो फर्क पर गारा नहीं होता ठीक है आप लॉंग टाइम पर यूज कर सकते हो इस लैप्टाप को एस तुरेंट हो एस आफिस वर्क के लिए चाहिए अगर आपने को हैव मिल जाता है 2019 वर्जन यह लैप्टाप के में स्पेसिकेशन तो मैंने आपको बता दी अभी मैं आपको फिर से रिपीट कर देना चाहता हूं कि आपको 8GB RAM मिल जाते है लेकिन आपने अपग्रेड करनी ही करनी है 12GB तक आपने रखनी ही रखनी है ठीक है अगर आपने गेमिं अगर आपको वीडियो एक्टिंग करनी है जाग गेमिंग करनी है 12GB RAM minimum रख लेना विकाज इसमें भी आपको इंटीग्रेटेड जो है ग्राफिक कार देखने को मिलता है तो आगे बात करते है नंबर टू की बात करूं नंबर टू पर जाहिए प्लस अगर आप कहीं पर ले बहुत सही है एंड ऐसा बिलकुल भी नहीं यह लुक देता कि यह 40,000 के बिदर में आपको देखने को मिलेगा ठीक है आपको 2020 मॉडल देखने को मिलेगा आपको i3 11th generation के साथ मिलता है 8GB RAM मिल जाता है 16GB तक आप अपकरेड कर सकतो प्लस आपको fingerprint भी देखने को मिल जाता है आपको SSD देखने को मिलेगी मैंने आपको पहले बता दिया slim and stylish design है तीन गल्स में देखने को मिलता है एंड इसके battery backup की बात करूँ आपको four to five hours का battery backup प्रवाइड कर देता है उसके बाद इसका weight यार one kg 800 gram सिर्फ इसका weight देखने को मिलेगा तो बही main specification मैंने आपको सूस laptop के भ अबल जाता है 16 GB तक आप RAM को upgrade कर सकते हो एंड आपने करनी है ऐसे हैं कि आपने 8 GB रखनी है अगर आपको experience अच्छा चाहिए तो आपने 16 GB RAM minimum रखनी है अभी आगे बात करते है number one की number one की बात करो number one पर यार मैंने रखा इस तर इस पायर 5 को अगर इस laptop की बात करो सबसे पहल आप अपर ग्रेट कर सकते हो 16 GB तक प्लस आपको SIT देखने को मिलेगी graphic card की बात करो आपको 2 GB graphic card देखने को मिल जाता है तो बैए इस पे तो आप आप नॉर्मली गेमिंग भी कर सकते हो एंड नॉर्मली आप वीडियो एक्टिंग भी कर सकते हो अगर आपने 4K भी ट्राइ करना आप कर सकते हो बस आपने 16 GB RAM minimum रख लेनी है 2 GB आपको graphic card मिल जाएगा i5 के साथ आपको 10th generation के साथ देखने को मिल जाता है processor भी बहुत तगड़ा है RAM भी तगड़ी हो जाएगी and आपको graphic card भी 2 GB मिल जाएगा तो भी आपने जैसे भी यूज़ करना है आप कर सकते हो तो है इन दोनों में से जो भी आपको सही लगती है आप उसके और जा सकते हो एंड अगर आपका फॉरी वान थाउजन है इस budget range में असूस जो है वह बहुत ज्यादा सही कर रहा है आप असूस के laptop के और चल जाना वह बहुत आपको specification तगड़ी मिल जाते हैं अगर मैं बात करू अगर आपका बज़र 35 हो रहे हैं तो इस budget range में आप जा सकते हो लिनो वह आइडियापट स्लिंग 3i किया ठीक है वो लुटड़ मिल जाता है ऐसा specification के according देखा जै प्लस उसके साथ आपको bag मिल जाता है अगर आप 5% या 10% आफ ले लेते हो उसका price और भी कम हो जाएगा जो क मैंने laptop बता है वो बैस चील हो सकते हैं अब या आगे मिलते हैं कोई नया topic बगारा लेकर आएंगे आपके साथ share करेंगे तो यार मेरी वीडियो यही पर हो जाती है खरतम अगर आपको मेरी वीडियो को like करताना comment करताना share करताना दोस्तों को बेदाना दोस्तों के भी दोस् सब्सक्राब वीडियो को करें लाइक इन इस्ताग्राम पर करेंगे फॉल्व लिंक अब गारा यारा आपको डिस्कापिशन बॉक्स में देखने को बढ़ी जागा सक्चाब करना मिलते नेक्स्ट वीडियो में ने वीडियो साथ तेंक्यू